Hello everyone, welcome to Roy study. आज है 4 मार्च 2021 और 4 मार्च 2021 से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे उसका हम डिस्कस करेंगे और इससे जुड़े इम्पोर्टेंट फैक्ट बताएंगे। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर करें। और अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो पीडीएफ हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप वहां से जाकर पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड हियरिंग डे कब मनाया जाता है? वर्ल्ड हियरिंग डे 3 मार्च को मनाया जाता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन डब्ल्यू एच ओ द्वारा हर साल 3 मार्च को दुनिया भर में विश्व सुनवाई दिवस या वर्ल्ड हियरिंग डे मनाया जाता है। यह बहरापन और सुनने में होने वाली परेशानियों को रोकने के बारे में जागरूकता बढ़ाने और कान और सुनने के लिए जरूरी देखभाल को बढ़ावा देने के लिए माना जाता है। वर्ल्ड हियरिंग डे 2021 का विषय है hearing care for all skin rehabilitate communicate. यहाँ डब्ल्यू एच ओ का बात आया है तो डब्ल्यू एच ओ के बारे में मैं आपको बता दूँ कि डब्ल्यू एच ओ का full form world health organisation होता है और डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है और डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक टेड्रोस एडहानॉम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के एमडी और सीईओ का कार्यभार किसने संभाला है? माटम वेंकट राव ने। माटम वेंकट राव ने सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के नए प्रबंधक निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी का पदभार ग्रहण कर लिए हैं। राव अब तक केनरा बैंक में कार्यकारी निदेशक का पद पर कार्यरत थे। उनकी नियुक्ति पदभार ग्रहण करने की तिथि 1 मार्च 2021 से प्रभावी होकर 3 वर्ष की अवधि या अगले आदेश तक जो भी हो पहले हो जारी रहेगी। Matam Venkat Rao Indian Institute of Bankers के सर्टिफाइड एसोसिएट हैं। वह श्री वेंकटेश्वर कृषि महाविद्यालय तिरुपति आंध्र प्रदेश से कृषि में पोस्ट ग्रेजुएट है। यहाँ सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का बात आया है तो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के बारे में मैं आपको बता दूं कि सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया के मुख्यालय मुंबई में स्थित है और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 21 दिसंबर 1911 ईस्वी को हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व वन्यजीव दिवस कब मनाया जाता है? विश्व वन्यजीव दिवस 3 मार्च को मनाया जाता है। पृथ्वी पर मौजूद वन्य जीवों और वनस्पति के सुंदर और विविध रूपों को मनाने के लिए हर साल 3 मार्च को विश्व वन्य जीव दिवस अर्थात वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे मनाया जाता है।
2021 में विश्व वन जीव दिवस वन और आजीविका सतत लोगों और ग्रह विषय के तहत मनाया जाएगा, जो कि विश्व स्तर पर करोड़ों लोगों की आजीविका को बनाए रखने के लिए वनों, वन प्रजाति और पारिस्थितिक तंत्र सेवाओं की केंद्रीय भूमिका और विशेष रूप से वनों और जंगल से सटे इलाकों के लिए ऐतिहासिक संबंधों के साथ स्वदेशी और स्थानीय समुदाय को उजागर करने के लिए है। यहाँ विश्व वन्यजीव कोष का बताया है, तो विश्व वन्यजीव कोष के बारे में मैं आपको बता दूं कि विश्व वन्यजीव कोष का मुख्यालय ग्लैड स्विट्जरलैंड में स्थित है। विश्व वन्यजीव कोष की स्थापना 29 अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ को हुआ था। विश्व वन्यजीव कोष के अध्यक्ष और सीईओ कॉटन रॉबर्ट्स हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने घरों की पहचान चेली के नाम योजना शुरू किया है? उत्तराखंड। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने नैनीताल में बयालीस करोड़ रुपए की घरों की पहचान चेली के नाम अर्थात बेटी का नाम घर की पहचान है कार्यक्रम और विकास योजना का शुभारंभ किया है। प्रारंभ में इस योजना को नैनीताल में शुरू किया गया है और बाद में इसे पूरे उत्तराखंड में विस्तारित किया जाना है। सरकार महिला सशक्तिकरण की दिशा में काम कर रही है और राज्य के बत्तीस हजार महिला समूहों को स्वरोजगार से जुड़ने के लिए उन्हें आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है। राज्य सरकार युवाओं के लाभ के लिए कई जन कल्याणकारी योजनाओं को लागू करने के लिए भी तैयार है। विकास कार्य के हिस्से के रूप में सूखा ताल झील के जलग्रहण क्षेत्र को पुनर्जीवित किया जाएगा और सौंदर्यीकरण की प्रक्रिया से गुजरना होगा। सूखा ताल झील पर काम नैनीताल झील के पुनर्भरण का काम करेगा और साथ ही नैनीताल में पर्यटकों के आकर्षण की ओर बढ़ेगा। यहाँ उत्तराखंड का बात आया तो उत्तराखंड के बारे में मैं आपको बता दूं कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत है और उत्तराखंड के राज्यपाल बेबी रानी मौर्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुगम्य भारत ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? सुगम्य भारत ऐप थावरचंद्र गहलोत के द्वारा लॉन्च किया गया है। केंद्रीय सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्री थावरचंद गहलोत ने नई दिल्ली में एक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से सुगम्य भारत ऐप लॉन्च किए हैं। मंत्री ने एक्सेस द फोटो डाइजेस्ट नामक एक हैंडबुक भी लॉन्च किए हैं और ऐप और हैंडबुक को सामाजिक न्याय और सशक्तिकरण मंत्रालय के तहत दिव्यांगजन सशक्तिकरण विभाग द्वारा विकसित किया गया है। सुगम भारत ऐप के बारे में मैं आपको बता दूं कि यह एक क्राउडसोर्सिंग मोबाइल एप्लीकेशन है जिसमें दिव्यांगजन और यहाँ तक कि बुजुर्गों तक पहुंच संबंधी समस्याओं दर्ज की जा सकती है। ऐप का उद्देश्य है एक्सेसिबल इंडिया कैंपेन के तीन स्थानों में एक्सेसिबिलिटी को संवेदनशील बनाना और सुधारना, जिसमें भारत में निर्मित पर्यावरण, परिवहन क्षेत्र और आईसीटी पारिस्थितिक तंत्र शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, युगांडा अंतर्राष्ट्रीय खिताब जीत किसने जीता है? ए और बी दोनों, अर्थात मालविका बंसोड और वरुण कपूर। भारत के वरुण कपूर और मालविका बंसोड ने कंपाला में 2021 युगांडा इंटरनेशनल बैडमिंटन टूर्नामेंट में पुरुष और महिला एकल खिताब जीते हैं। वरुण ने पुरुष एकल के फाइनल में समदेशी शंकर मुथुसामी को इक्कीस अठारह, सोलह इक्कीस, इक्कीस सत्रह से हराया है। वहीं मालविका ने समदेशी अनुपमा उपाध्याय को महिला एकल में सत्रह इक्कीस, पच्चीस तेईस, इक्कीस दस से हराया है। यहाँ युगांडा का बात है तो युगांडा के बारे में मैं मैं आपको बता दूं कि युगांडा की राजधानी कंपाला है। युगांडा की मुद्रा युगांडाई शिलिंग है और युगांडा के राष्ट्रपति योवेरी मुसेवेनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सीआरपीएफ का महानिदेशक अर्थात डीजी बने हैं? कुलदीप सिंह। आईपीएस अधिकारी कुलदीप सिंह को प्रमुख एपी माहेश्वरी के सेवानिवृत्त होने के बाद सीआरपीएफ महानिदेशक अर्थात डीजी का अतिरिक्त प्रभाव दिया गया है। कुलदीप सिंह अपने केंद्रीय क्षेत्र के विशेष महानिदेशक के रूप में काम कर रहे हैं। अगले अधिकारी की नियुक्ति और ज्वाइनिंग होने या अगले आदेश तक सीआरपीएफ प्रमुख का अतिरिक्त प्रभाव भी संभालेंगे। यहाँ सीआरपीएफ का बात आया है तो सीआरपीएफ के बारे में मैं आपको बता दूं कि सीआरपीएफ देश का सबसे बड़ा अर्धसैनिक बल है, जिसकी अनुमानित संख्या लगभग तीन दशमलव पच्चीस लाख है। इसे प्रमुख आंतरिक सुरक्षा बल के रूप में नामित किया गया है, जिसके मुख्य संचालन थिएटर लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म प्रभावी राज्यों कश्मीरी घाटी में आतंकवादी विरोधी मुकाबला और उत्तर पूर्व में आतंकवादी विरोधी अभियानों में शामिल है। यहाँ सीआरपीएफ का बात आया है तो सीआरपीएफ के बारे में मैं आपको बता दूं कि सीआरपीएफ का मुख्यालय नई दिल्ली भारत में स्थित है। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल अर्थात सीआरपीएफ का गठन सत्ताईस जुलाई उन्नीस सौ उनतालीस को हुआ था और सीआरपीएफ का आदर्श वाक्य है सेवा और ईमानदारी। तो इस क्वेश्चन से हमें इतनी जानकारी मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसएल अर्थात इंडियन सुपर लीग फुटबॉल विजेता शील्ड किसने जीता है? मुंबई सिटी ने। मुंबई सिटी एफसी ने आईएसएल लीग विजेता शील्ड और इसके साथ आने वाले प्रतिष्ठित एएफसी चैंपियन लीग स्थान को प्राप्त करने के लिए गोवा के जीएमसी स्टेडियम में एटीके मोहन बागान एटीकेएमबी पर दो जीरो की जीत दर्ज किया है। मुंबई और एटीकेएमबी ने लेवल 40 पॉइंट पर समाप्त किया, लेकिन पूर्व ने बेहतर हेड टू हेड रिकॉर्ड के साथ पहले स्थान का दावा भी किया। Mumbai city FC AFC champion league के ग्रुप स्टेज में क्वालिफाई करने वाला दूसरा भारतीय क्लब बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा टीवी और राज्यसभा टीवी का विलय हो गया है, वह कौन सा नया टीवी बना है? संसद टीवी। राज्यसभा और लोकसभा टीवी चैनल जो क्रमशः संसद के ऊपरी और निचले सदनों की कार्यवाही को प्रसारित करते हैं को एकल इकाई में मिला दिया गया है। इस नए चैनल का नाम संसद टीवी रखा गया है। यह परिवर्तन 1 मार्च 2021 से प्रभावी होगा। उन्नीस सौ छियासी बैच के सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी रवि कपूर को एक साल के लिए संसद टीवी के मुख्य कार्यकारी अधिकारी अर्थात सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है। नाम बदलने का निर्णय राज्यसभा के सभापति एम वेंकैया नायडू और लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला ने संयुक्त रूप से किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक्स डेजर्ट फ्लैग सिक्स में डैश वायुसेना भाग ले रही है। भारतीय वायुसेना भाग ले रही है। भारतीय वायुसेना अर्थात आईएएफ अल डफरा एयरबेस यूएई में 3 से 27 मार्च 2021 तक आयोजित की गई एक्सरसाइज डेजर्ट फ्लैग सिक्स में भाग ले रही है। अभ्यास का उद्देश्य भाग लेने वाले बलों को परिचालन जोखिम प्रदान करना, उन्हें नियंत्रित वातावरण में नकली और कॉम्बैक्ट परिचालन के लिए प्रशिक्षित करना, सर्वोत्तम अभ्यासों के पारस्परिक आदान प्रदान के साथ साथ उनकी परिचालन क्षमताओं को बढ़ाने का अवसर प्रदान करता है। इस अभ्यास के बारे में मैं आपको बता दूं कि एक्स डेजर्ट फ्लैग संयुक्त अरब अमीरात वायुसेना द्वारा आयोजित एक वार्षिक बहुराष्ट्रीय बृहत बल नियोजक युद्ध अभ्यास है। इस अभ्यास में संयुक्त अरब अमीरात, संयुक्त राज्य अमेरिका, फ्रांस, सऊदी अरब, दक्षिण कोरिया और बहरीन की वायुसेना भी दिखाई देगी। आईएएफ छः सु थर्टी एम के आई दो सी सेवेंटी और एक I L अठहत्तर टैंकर विमान के साथ भाग ले रही है। यहाँ वायुसेना का बात आया है तो वायुसेना के बारे में मैं आपको बता दूं कि वायुसेना के अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह भदौरिया है। Thanks for watching.